Hello friend, Garima free classes में आपका स्वागत है। आज हम इतिहास का एक महत्वपूर्ण चैप्टर, भारत में यूरोपियन कंपनियों का आगमन कब हुआ, किस टाइम पर हुआ और किस रास्ते से हुआ, इस सब की संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में लाए हैं। पॉइंट बाय पॉइंट हम इसको जानेंगे जो हमारी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे। शुरुआत करते हैं भारत में यूरोपियन कंपनियों का आगमन। सबसे पहले देखते हैं कि कितनी कंपनियाँ यहाँ आई थी, किस उद्देश्य से आई थी। सबसे पहले तो वो शुरुआत करते हैं व्यापार करने के उद्देश्य से आती हैं और जब देखती हैं कि भारत में बहुत अच्छी चीज़ें हैं तो वो यहाँ पर रहने या अपना अधिकार जमाने की कोशिश भी करती हैं। कुछ सफल हो जाती हैं, कुछ यहाँ से वापस चली जाती हैं, लेकिन वापस सभी जाती हैं, लेकिन कुछ ज़्यादा टाइम तक रहती हैं, कुछ कुछ ही टाइम तक रहती हैं। इस वीडियो में आगे संपूर्ण जानकारी होगी। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। देखते हैं भारत में यूरोपियन कंपनियों का आगमन। सबसे पहले ये जानते हैं कि पूछा जाता है कि कौन सी कंपनी पहले आई है, तो हम क्या इसको हमें पांचों कंपनियों को याद करना पड़ेगा कि कौन सी पहले आई है। तो इसको याद करने की एक ट्रिक है, पैड कर दो फीस। क्या है? पैड कर दो फीस। इसमें कुछ वर्ड हैं, सिर्फ हमें उन्हीं वर्ड को पकड़ना है, उन्हीं से हमें पांचों कंपनियों का सीरियल से, मतलब जो पहले आई है, दूसरे नंबर, तीसरे नंबर, उनका याद हो जाएगा। पैड पी ई डी होता है, पी से पुर्तगाली कंपनी सबसे पहले कौन सी आती है? पुर्तगाली कंपनी आती है। दूसरे ई आएगा तो ई से इंग्लैंडी, उसी को अंग्रेजी कहते हैं। तीसरी डच आएगी और चौथी डेनमार्क, दा से डेनमार्क, यहाँ कर साइलेंट होगा। और फी, फी से फ्रेंच और सा से स्वीडिश। कौन सी? स्वीडिश कंपनी सबसे लास्ट में भारत आई थी। अब ये देखते हैं कौन सी किस सन में आई थी। ये आई थी पुर्तगाली, कब आई थी? सोलह सौ किस सन में? सॉरी चौदह सौ अंठानवे में। कब आई थी? चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। और इंग्लैंडी, ये इंग्लैंड या अंग्रेजी कंपनी आई थी सोलह सौ ईस्वी, डच सोलह सौ दो ईस्वी, डेनमार्क सोलह सौ सोलह ईस्वी और फ्रेंच कब आई थी? सोलह सौ चौंसठ और स्वीडिश सत्रह सौ इकतीस ईस्वी में भारत आई थी। अब आगे एक एक करके इनका स्थापना सब जानते हैं। देखिए आगे, ये यूरोपीय कंपनियां समुद्र के रास्ते से किस तरह से आई हैं। आगे देखते हैं East India Company. East India Company की स्थापना चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में हुई थी और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना इकतीस दिसंबर सोलह सौ ईस्वी को हुई थी। और डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ दो ईस्वी में कब हुई थी? सोलह सौ दो ईस्वी में हुई थी। कहाँ? भारत में। आगे देखते हैं, कौन सी है? डेनमार्क ईस्ट इंडिया कंपनी। इसकी स्थापना 1616 ईस्वी में हुई थी और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह ईस्वी में। स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सत्रह सौ इकतीस ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? सत्रह सौ इकतीस ईस्वी में। ये कौन है? ये है वास्को डिगामा। कौन है? वास्को डिगामा। ये सबसे पहले समुद्री, समुद्र के रास्ते से भारत आए थे। पूछा जाता है कि समुद्री मार्ग की, भारत आने के लिए समुद्री मार्ग की खोज सबसे पहले किसने की थी? तो ये थी पुर्तगाली नाविक। कौन थे? पुर्तगाली नाविक वास्को डिगामा, जो चौदह सौ अंठानवे, बीस मई चौदह सौ अंठानवे को भारत भारत के केरल के कालीकट बंदरगाह पर पहुँचे थे। कहाँ पहुँचे थे? कालीकट बंदरगाह पर। आगे पुर्तगाल ईस्ट इंडिया कंपनी, इसकी स्थापना कब हुई थी? चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। और सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को पुर्तगाली नाविक, कौन? पुर्तगाली नाविक केरल के कालीगढ़ कालीकट बंदरगाह पर पहुँचा था। कहाँ पहुँचा था? कालीकट बंदर। वहाँ के शासक कौन थे? जमोरिन। कौन थे वहाँ के शासक? जमोरिन। अब जमोरिन क्या है? जमोरिन ने जिस तरह से सुल किसी राज्य के शासक को सुल्तान या किसी के छत्रपति, इसी तरह से कालीकट के शासक को जमोरिन कहा जाता था। क्या कहा जाता था? जमोरिन कहा जाता था। उसकी जहाज, उसका स्वागत किया किसका? वास्को डिगामा का। और उसकी जहाज को मसालों से भर दिया। वहाँ पर मसाले, केरल में मसाले बहुत ज़्यादा अच्छे और बहुत ज़्यादा मिलते हैं, इसीलिए उसने क्या किया, उसको, उसकी जहाज़ को मसालों से भर दिया और वो उसने भी कुछ मसाले खरीदे भी हैं। फिर यूरोप जाकर उसने क्या किया, किसने? वास्को डिगामा जब वापस यूरोप गया तो उसने वहाँ पर अपनी यात्रा के खर्च से साठ गुना अधिक, कितने? साठ साठ गुना अधिक दाम पर बेचकर मुनाफा प्राप्त किया था। सा कितने, किसने? वास्को डिगामा ने। आगे देखते हैं, ये समुद्री मार्ग जहाँ से वास्को डिगामा भारत आया था, ये है यूरोप। यहाँ से ये पुर्तगाल, पुर्तगाल की राजधानी क्या है? लिस्बन। इस रास्ते से वास्को डिगामा भारत आता है और यहाँ यहाँ से होते हुए उसकी सहायता किसने की थी? जो एक व्यापारी था गुजरात का, उसने उसकी सहायता भारत पहुँचने के लिए उसी ने वास्को डिगामा की सहायता की थी। इस रास्ते से यहाँ यहाँ पहुँच जाता है गोवा के कालीकट बंदरगाह पर। कौन? वास्को डिगामा। और वापस भी आता है कब? चौदह सौ निन्यानवे में वह वापस आता है। इसके बाद वह दोबारा फिर से भारत आता है कब? पंद्रह सौ दो ईस्वी में। कब आता है? भारत पंद्रह सौ दो ईस्वी में। और पंद्रह सौ तीन ईस्वी में पुर्तगालियों ने कोच्चि का किला जीता था। किसने? पुर्तगालियों ने। वास्को डिगामा तो सिर्फ किस उद्देश्य से आता है? व्यापार करने के उद्देश्य से आता है। और पंद्रह सौ तीन ईस्वी में पुर्तगालियों ने अपना दुर्ग या किला कोच्चि का किला जीता था, इसे कोचीन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कोचीन। और इसके बाद 1505 ईस्वी में उन्होंने कहाँ कन, कन्नूर का दुर्ग भी, दूसरा दुर्ग भी वहाँ बनाया था। कहाँ? कन्नूर में। इसके बाद 1505 ईस्वी में पुर्तगाल से, पुर्तगाल ने फ्रांसीसी डी अल्मोड़ा, किसको? फ्रांसीसी डी अल्मोड़ा को वहाँ का गवर्नर नियुक्त किया। पुर्तगालियों ने फ्रांसीसी डी अल्मोड़ा को अपने कंपनी का गवर्नर नियुक्त किया। अल्मोड़ा ने नौसेना को मजबूत करने के लिए ब्लू वाटर पॉलिसी को अपनाया था। उसने अपनी सेना को मजबूत करने के लिए क्या किया था? ब्लू वाटर पॉलिसी को अपनाए गए थे। अब हम जो पीछे पढ़ चुके हैं उसको स्क्रॉल एक बार पूरा रिवाइज करते हैं। सबसे पहले ये सोचते हैं कितनी कंपनियां आई बाहर भारत? पांच कंपनी आई। सबसे पहले कौन सी आई? पुर्तगाली कंपनी आई। सबसे लास्ट में कौन सी आई? स्वीडिश आई। और पुर्तगाली कंपनी में सबसे पहले कौन आया था? आया था वास्को डी गामा। किस रास्ते से आया था? समुद्री मार्ग से आया था। आगे आगे वो 1509 ईस्वी में अल्बुकर्क पुर्तगाली गवर्नर नियुक्त हुआ। और इसके बाद जब ये 1505 में फ्रांसीसी डी अल्मोड़ा आया था उसको गवर्नर नियुक्त किया गया, लेकिन उसने गवर्नर का पद नहीं संभाल सका, तो 1509 ईस्वी में अल्बुकर्क को गवर्नर नियुक्त कर दिया। किसको? अल्बुकर्क को गवर्नर नियुक्त किया। अल्बुकर्क ने को यह पुर्तगाल का वास्तविक गवर्नर कहते हैं। इसको क्या, अल्बुकर्क को ही पुर्तगाल का वास्तविक गवर्नर कहते हैं। और इसने ही बीजापुर के शासक से गोवा जीत लिया था। और बीजापुर के शासक कौन थे? यूसुफ आदिल शाह से। किससे? सुल्तान यूसुफ आदिल शाह से गोवा जीत लिया था। और इसका विजयनगर शासक राव के साथ अच्छा संबंध था। किसका? अल्बुकर्क का। इसका विजयनगर जो के राजा थे उससे शासक थे, उनसे अच्छा संबंध था। अल्बुकर्क ने पुर्तगालियों की संख्या बढ़ाने के लिए क्या कहा था? पुर्तगालियों को भारतीय महिलाओं से शादी करने के लिए भी प्रेरित किया था। किसने? अल्बुकर्क ने, जिससे उनकी यहाँ पर संख्या बढ़ेगी और वो यहाँ शासन भी कर सकेंगे। आगे देखते हैं, पुर्तगाली सबसे पहले भारत आए थे और सबसे बाद में भारत छोड़कर गए। वो आए थे चौदह सौ अंठानवे में और गए कब है? आज़ादी के बाद उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। कब गए हैं? उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। और गोवा भारत में पुर्तगाली राज्य की राजधानी पंद्रह सौ तीस ईस्वी में बनी थी। कब? पंद्रह सौ तीस ईस्वी में। पुर्तगाली में भारत में सर्वप्रथम तंबाकू तथा आलू की खेती की। और सबसे सर्वप्रथम तंबाकू आलू की खेती किसने करवाई थी? पुर्तगालियों ने ही। और पुर्तगालियों ने ही भारत में सर्वप्रथम पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना की।
प्रिंटिंग प्रेस की सर्वप्रथम स्थापना किसने की थी? पुर्तगालियों ने। पुर्तगाली भारत से अधिक इंडोनेशिया से व्यापार करने में रुचि रखते थे। कौन? पुर्तगाली भारत से अधिक इंडोनेशिया से वो रुचि कर रख, रुचि कर, वो सॉरी व्यापार करने में रुचि कर रखते थे। और पुर्तगाली खुद को सागर का स्वामी भी कहते थे। क्या कहते थे? सागर का स्वामी कहते थे। कौन? पुर्तगाली। आगे Dutch East India Company. Dutch East India Company की स्थापना 1602 ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? 1602 ईस्वी में। डच 1605 ईस्वी में मछली, इन्होंने तीन कोटी, तीन कोठियाँ व्यापारिक कोठियाँ तीन स्थापित की थी। कौन? मछलीपट्टनम, पुलिकट, सूरत। कितनी? फिर से हम देखेंगे, मछलीपट्टनम, <coughs> पुलिकट, सूरत, तीनों याद है। मछलीपट्टनम, पुलिकट, सूरत। कब? 1605 ईस्वी में मछलीपट्टनम, इसके बाद पुलिकट और इसके बाद सूरत में उन्होंने तीसरी व्यापारिक कोठी खोली थी। सत्रह सौ उनसठ में बेदरा के युद्ध में अंग्रेजों ने डचों को पूरी तरह पराजित कर दिया था। कब? सत्रह सौ उनसठ में अंग्रेजों को डच, सॉरी, अंग्रेजों ने डचों को पूरी तरह पराजित कर दिया और व्यापारिक कोठियों पर अधिकार जमा लिया। किसकी व्यापारिक कोठियों पर अंग्रेजों ने जमा, अधिकार जमा लिया था? डचों की। किस युद्ध में? बेदरा के युद्ध में। आगे देखते हैं Danish. Danish East India Company की स्थापना 1616 ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? 1616 ईस्वी में। इन्होंने अपनी व्यापारिक कोठी केरल के त्रावणकोर में स्थापित किया और दूसरी व्यापारिक कोठी बंगाल के रामपुर में स्थापित की। डेनिश के व्यापारिक कोठियों का विस्तार अधिक नहीं था, अतः 1545 ईस्वी में डेनमार्क ने अपनी सभी कोठियों को अंग्रेजों के हाथे, हाथों बेच दिया था। किसके? सभी कोठियों को अंग्रेजों के हाथों बेच दिया था। आगे है फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी। कौन सी? फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी। इसकी स्थापना सोलह ईस्वी में राजा लुई चौदहवां के समय हुई थी। फ्रांसीसी अपनी पहली व्यापारिक कोठी सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में सूरत में खोली थी। कब खोली थी? सूरत में। और कब इसकी स्थापना कब हुई थी कि जब जब लुई लुई चौदहवें, कब? राजा लुई चौदहवें के समय में। लुई चौदहवें के मंत्री कालबर्ट द्वारा सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। कब? लुई चौदहवें के मंत्री कालबर्ट द्वारा। किसने की थी? कालबर्ट ने सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में।
इसके बाद फ्रांसीसियों ने पांडा पांडुचेरी की नींव सोलह सौ तिहत्तर ईस्वी में फ्रैंक मार्टिन द्वारा रखी गई थी। और फ्रांसीसियों ने अपनी दूसरी व्यापारिक कोठी मछलीपट्टनम में खोली, पहली सूरत में खोली, दूसरी मछलीपट्टनम में खोली और इन्होंने ही क्या पांडिचेरी की स्थापना भी की थी। किसने? फ्रांसीसियों ने। कब की थी? सोलह सौ तिहत्तर ईस्वी में। और किसने? फ्रांसीसी मार्टिन ने की थी। आगे देखते हैं, फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले। कौन? फ्रांसीसी गवर्नर थे डुप्ले। सत्रह सौ सैंतालीस ईस्वी में भारत में फ्रांस का गवर्नर बना। कब? सत्रह सौ बयालीस ईस्वी में भारत का गवर्नर बना। और इसी के समय कर्नाटक का युद्ध हुआ था। किसके समय? गवर्नर डुप्ले के समय में। सत्रह सौ साठ ईस्वी में बांडीवास के युद्ध में अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को पूरी तरह से पराजित कर दिया था। 1760 में जो बांडीवास का युद्ध हुआ था, उसी समय अंग्रेजों अंग्रेजों ने किसको? फ्रांसीसियों को पूरी तरह से पराजित कर दिया। और फ्रांसीसी भारत के अधिक क्षेत्र पर अधिकार नहीं था। फ्रांसीसियों का भारत के अधिक क्षेत्र पर अधिकार नहीं था, किंतु वे आज़ादी के बाद तक यहाँ रहे। कौन? फ्रांसीसी आज़ादी के बाद तक भी यहाँ रहे। और कब तक? कब भारत छोड़ा था? उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। और पुर्तगालियों ने उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में छोड़ा था। आगे है स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी। क्या है? स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी। इसकी स्थापना सत्रह सौ इकतीस ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? सत्रह सौ इकतीस ईस्वी में। इनका विस्तार अधिक नहीं हो सका और ये भारत छोड़कर चले गए थे। इनका विस्तार ज़्यादा नहीं था और ये भारत को छोड़कर चले गए थे। आगे हैं कौन सी company? British East India company. इसकी इन्होंने ज़्यादा भारत में कुछ ए, सभी को ज़्यादा ही नुकसान पहुंचाया है। आगे देखते हैं ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। इसकी स्थापना 31 दिसंबर 1600 को महारानी एलिजाबेथ ने किया था। किसने की थी? महारानी एलिजाबेथ ने। इस समय इस समय बंगाल बंगाल की गद्दी पर अकबर था। कौन था? अकबर था। लेकिन एक पॉइंट है कि जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना ब्रिटिश में हुई थी, उस समय भारत का, भारत पर किसकी गद्दी थी? अकबर की। लेकिन जब भारत में इसकी स्थापना हुई थी, ये भारत आए थे उस समय 1608 ईस्वी में, उस समय भारत पर, भारत के राजा या भारत की पर किसकी अधिकार थी, किसकी गद्दी थी? जहांगीर की थी। किसकी थी? जहांगीर की। अब पूछा जाता है भारत आने वाला पहला अंग्रेज जहाज कौन था? तो एक एक पॉइंट है, ये है रेड ड्रैगन। पहला जहाज कौन था? Red dragon. और ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1600 ईस्वी में हुई थी और 1608 ईस्वी में इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम के दूत के रूप में कैप्टन हॉकिंस सूरत पहुंचा था।
जहाँ वह मुगल सम्राट जहांगीर से मिलने आगरा गया था। अब यहाँ जब 1605 तक तो अकबर रहे, इसके बाद 1608 में जब यहाँ अंग्रेजी कंपनी का जो इंग्लैंड के जेम्स प्रथम थे, उनका दूत कैप्टन हॉकिंस आते हैं तो वहाँ पर किससे मिलती हैं? जहांगीर। उस समय कौन शासक था? जहांगीर था। कैप्टन हॉकिंस जहांगीर के दरबार में 1608 ईस्वी में आते हैं। और किस जहाज से आते हैं? रेड ड्रैगन। किस जहाज से? Red dragon. आगे देखते हैं, सोलह सौ उनतालीस ईस्वी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मद्रास को भाड़े पर ले लिया था। और सोलह सौ आठ उनतालीस ईस्वी में किसने? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मद्रास को कहे पे, किस चीज़ पर? किराए पर ले लिया था। यहाँ फोर्ट सेंट जॉर्ज का किला बनवाया था और फोर्ट सेंट जॉर्ज का किला भी यहाँ पर बनवाया था। आगे सोलह सौ इकसठ ईस्वी में ब्रिटिश राजकुमार चार्ल्स द्वितीय का विवाह होता है। कब? सोलह सौ इकसठ ईस्वी में। और किससे? राज, पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन से होता है। और पुर्तगाली क्या करते हैं? दहेज में मुंबई दे देते हैं। किसको? ब्रिटिश राजकुमार चार्ल्स द्वितीय को दहेज में मुंबई दे देते हैं। और अंग्रेजों द्वारा कल मुंबई दे देते हैं। फिर इसके बाद क्या होता है? चार्ल्स द्वितीय भी क्या करते हैं? मुंबई बंदरगाह को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को किराए पर दे देते हैं। पुर्तगाली दहेज में देते हैं राजकुमार को, वो, वो चार्ल्स द्वितीय को, और चार्ल्स द्वितीय क्या करते हैं? ईस्ट इंडिया कंपनी को किराए पर दे देते हैं। आगे है सोलह सौ अंठानवे ईस्वी में कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज, किसका? सॉरी, फोर्ट विलियम कॉलेज नहीं, फोर्ट विलियम किला का निर्माण हुआ, प्रारंभ हुआ। कब? सोलह सौ अंठानवे ईस्वी में। कब हुआ था? सोलह सौ अंठानवे ईस्वी में फोर्ट विलियम किला का निर्माण हुआ और कोलकाता शहर की स्थापना चार्नॉक ने किया था। किसने की थी फोर्ट विलियम कोलकाता शहर की स्थापना? जॉर्ज चार्नॉक ने। और सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में किसने? यहाँ फर्रुखसियर है, फर्रुखसियर ने अंग्रेजों को व्यापारिक छूट दे दी। किसने? सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में अंग्रेजों को व्यापारिक छूट किसने दी थी? फर्रुखसियर ने। और इसे ही अंग्रेजी साम्राज्य का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। जब फर्रुखसियर ने अंग्रेजों को व्यापारिक छूट दे दी, तभी से उन्होंने अपना साम्राज्य भारत पर या अपनी पाँव या अपना साम्राज्य संपूर्ण जमाने की कोशिश तभी से कोशिश कर दी, तभी से शुरुआत हो गई। उसी को अंग्रेजी साम्राज्य का क्या कहा जाता है? मैग्ना कार्टा कहा जाता है। सत्रह सौ संतावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध हुआ था। कब हुआ था प्लासी का युद्ध? सत्रह सौ संतावन ईस्वी में। और युद्ध के बाद अंग्रेजों ने बंगाल के क्षेत्र में अप्रत्यक्ष रूप से शासन करने लगे और वो अप्रत्यक्ष रूप से क्या करने लगे, वहाँ पर बंगाल के क्षेत्र पर शासन करने लगे। युद्ध अंग्रेजों को बंगाल में पैर जमाने का मौका मिल गया और इस युद्ध के से ही अंग्रेजों को बंगाल में पैर जमाने का मौका मिल गया और सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर का युद्ध के बाद 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को अंग्रेजों एवं शाह आलम द्वितीय के बीच इलाहाबाद की संधि हो गई। किस किस के बीच? अंग्रेजों और शाह आलम द्वितीय के बीच। बक्सर का युद्ध, प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में और बक्सर के युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में और इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। इस संधि के तहत अंग्रेजों ने बंगाल के क्षेत्र में द्वैत शासन लगा दिया था। इसी संधि, इलाहाबाद की संधि के तहत ही अंग्रेजों ने बंगाल में क्या किया था? द्वैत शासन लगा दिया था। बक्सर के युद्ध में, किस युद्ध में? बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों को भारत में पैर जमाने का मौका दे दिया। सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में अंग्रेजों ने बेदरा के युद्ध में डचों को भी पराजित कर दिया था। किस युद्ध में? बेदरा के युद्ध में डचों को पराजित किया था। कब? सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में। और सत्रह सौ साठ ईस्वी में अंग्रेजों ने वांडीवास के युद्ध में फ्रांसीसियों को पराजित किया था। सत्रह सौ साठ में वांडीवास का युद्ध, सत्रह सौ उनसठ में बेदरा का युद्ध, सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध। इस तरह से हम पूरा याद रखेंगे। इस प्रकार भारत में अंग्रेजों का विरोध करने वाली बड़ी शक्ति नहीं थी। इसी तरह से सबको हराते गए और भारत में कोई भी बड़ी शक्ति नहीं थी जो अंग्रेजों का विरोध कर सके। और B I B E I C British East India Company धीरे धीरे मजबूत होने लगी, किंतु भ्रष्टाचार बढ़ गया और राजा का नियंत्रण भी खत्म होने लगा। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना संपूर्ण, कुछ दिनों बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने संपूर्ण अधिकार, अपना संपूर्ण अधिकार भारत पर जमाने की कोशिश भी शुरू कर दी। Thank you.